अश्कार दोस्तों बुदुवार की वरत कता कुछ इस प्रकार से हैं एक समय की बात है एक फिक्टी का विवा हुए कई वर्ष बीद गए विवा के बाद उसके पत्नी एक बार अपने माईके गई वी थी तो पत्नी के माईके में रहने के कई दिनों बाद उसका पती अपनी पत्नी को विदा करवाने के लिए ससुरान पहुंचा ससुरान में कुछ दिन तक रहने के बाद वे पत्नी को माईके से विदा करने की बाद अपने सास ससूर से कहता है तो बुदुवार का दिन होने के कारण उसके सास ससूर ने कहा कि इस दिन बेटे ससुरान से नहीं जा सक इसकारव विदाई नहीं हो सकती लेकिन मैं व्यक्ति नहीं माना अपनी पतनी को माईके से विदा करा का अपने घर की तरफ चल दिया और रास्ते में जाते वक्त पतनी को बहुत तेसी प्यास लगी तो पती पानी की तलाश में दोधा भटकने लगा काफी देर के बाद जब पानी लेकर वापत लोटा तो उसने देखा कि पतनी के पास उसी की वेश्विशा में कोई अन्य व्यक्ति पतनी के संग बैट का बाते करता हुआ दिखाई दिया अब दोनों व्यक्ति आपस में लड़ने लगे पहले व्यक्ति ने गुस्से में अपने दूसरे व्यक्ति से पूछने लगा कि कौन है क्यों अप उसकी पत्नी के साथ बैका बाते करना है फिर आपस में लड़ने लगे दूसरे विक्ति ने भी कहा कि यह मेरी पत्नी है दोनों के बीच भैयानक लड़ाई होने लगी तब वहाँ पर कोई सिपाई आए गए और इसे से उसके असली पती के बारे में पूछने लगे दोनों विक्ति को देखका इस्तरी हैरान हो गई कौन मेरा पती है तो वह दूइधा में पढ़ गई तूकि दोनों एक जैसे ही लग रहे थे तो वह पहला विक्ति परिशानों कर मन में कहा कि भगवान ये कैसी आपकी लीला है तब आकाश्वाने ह पहुरण ही बुद्धिदेव अंतरजान हो गए अब उस्वेक्ति को अपनी पत्नी मिल गई तब इसे हर दिन बुद्ध के दिन बगवान गरीश की पूजा करने लगे ब्रत करने लगा ये थी आज की बुद्धिवार की ब्रत करता हरे किश्णा